Good morning my name is doctor SOURABH और इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी, क्या और जो MBBS है वो ABROAD से करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। उसका रिस्पांस काफ़ी अच्छा था और बहुत सारा मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पे मैसेज आया। आ, क्या सर councilling से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आप बता सकते हो? तो मैं वही पॉइंट्स डिस्कस करूँगा जो गलती मैंने करी थी। मैं नहीं चाहता क्या कोई नेक्स्ट neetug कैंडिडेट उस गलती को रिपीट करे। तो आज का जो टॉपिक है that is related to all-India councilling, है ना। तो बेसिकली क्या है कि दो बंदा है, दोनों राजस्थान से, दोनों ने एक साथ पढ़ाई करी एलन से और दोनों का सिलेक्शन हो गया। अब दोनों के पास ऑप्शन था, या तो वो state quota के थ्रू अपने स्टेट में दैट इज राजस्थान, वहाँ पे एडमिशन लेता, या फिर all-India quota के थ्रू किसी और स्टेट में वो एडमिशन ले सकता था। एक बंदे ने क्या करा, state quota के थ्रू राजस्थान में रह गया, राजस्थान के किसी मेडिकल कॉलेज में, और दूसरे बंदे ने क्या किया, all-India के थ्रू झारखंड को चूज कर लिया। अब उसे पता नहीं था कि झारखंड में जो पोस्ट ग्रेजुएशन होता है वो बस सिर्फ और सिर्फ एक ही मेडिकल कॉलेज से होता है, दैट इज रिम्स। और राजस्थान में almost more than nine to ten medical colleges है जहाँ से पोस्ट ग्रेजुएशन होता है। लेकिन neetug के लेवल पे, MBBS के लेवल पे वो बात उसे समझ में नहीं आई, क्योंकि ऐसा कोई वीडियो नहीं था, कोई बताने वाला नहीं था कि भाई कहाँ पे एडमिशन लेना है। अब मैं बताता हूँ क्या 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 दिक्कतें होने वाली है। जिस बंदे ने राजस्थान से MBBS किया है उसे कोई दिक्कत नहीं होगी, क्योंकि अगर वो क्वालिफाई कम रैंक पे भी करता है पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए, उसके पास वहाँ पे more than more, more than eight options हैं। जो भी सीट का नंबर है, जैसे उसे अगर एमडी मेडिसिन करना है, यहाँ पे अगर आप all-India के थ्रू देखते हो झारखंड में तो फोर टू फाइव सीट्स है, और अगर आप राजस्थान में देखोगे तो उसी को आप एट टाइम्स कर दो, क्योंकि वहाँ पे नंबर ऑफ मेडिकल कॉलेजेस ज़्यादा हैं। तो पीजी में सेलेक्ट होने का जो प्रोबेबिलिटी है वो किसका ज़्यादा बढ़ जाएगा, जिसने अपने स्टेट से किया था। क्योंकि जो बंदा है तो राजस्थान का, उसने MBBS कर लिया है रिम्स रांची से, तो अब वो एलिजिबल नहीं होगा ड्यूरिंग हिज और हर पोस्ट ग्रेजुएट टाइम क्या वो राजस्थान से councilling करा पाए, क्योंकि आप जहाँ से MBBS करते हो आप उसी स्टेट के पीजी के लिए या पीजी councilling के लिए एलिजिबल होते हो, आप किस स्टेट से हो कोई मायने नहीं रखता है। तो ये एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक्स होता है, और भी इसको मैं अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा नेक्स्ट वीडियो में, क्योंकि मैं चाह रहा हूँ वीडियो को शॉर्ट और सिंपल रखूं जिससे कि आप लोग को समझ में अच्छे से आ पाए। नहीं समझ में आता है तो आप मेरे इंस्टाग्राम हैंडल पे मैसेज कर सकते हो, मैं वहाँ पे समझाऊंगा। और बहुत लोग मुझे बोल रहे थे कि आप पेड काउंसलर बन जाओ, हम आपको पे करेंगे, क्योंकि बहुत सारा डाउट होता है जो कि हम्म, मेरा क्लियर नहीं होता है वीडियो देखने के बाद। मुझे लगता है ये चीज़ क्वेश्चन मुझे पूछना है, वो क्वेश्चन पूछना है, तो अभी आप इंस्टाग्राम हैंडल पे मेरे पूछ सकते हो। और जहाँ तक बात रही पेड काउंसलर की, तो अभी मैं उसमें इंटरेस्टेड नहीं हूँ, बाद में क्या होगा वो देखा जाएगा। Thank you.